C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर चौंसठ, Sabaq आठ, सेहत और सफ़ाई।
हमारी ज़िंदगी का दारोमदार जिस्मानी सेहत पर है। सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली और ताज़ा हवा और सफ़ाई निहायत ज़रूरी है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े और जरासीम पैदा होते हैं। मक्खियों और मच्छरों को तो हम देख सकते हैं और ये भी जानते हैं कि जहाँ ज़्यादा गंदगी होती है, ये वहीं ज़्यादा पैदा होते हैं। हज़ारों जरासीम ऐसे होते हैं जिन्हें हम आँखों से नहीं देख सकते। कीड़े, मकोड़े और बहुत से जरासीम इंसान की सेहत के दुश्मन हैं। इनको जैसे ही मौका मिलता है, इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ़ बीमारियाँ पैदा होती हैं। बीमारियों से महफूज रहने के लिए बस्ती, मोहल्ले, घर और लिबास की सफ़ाई के साथ जिस्म की सफ़ाई भी ज़रूरी है। इंसानी जिस्म में जिल्द की बड़ी अहमियत है। जिल्द हमारे जिस्म का कुदरती लिबास है। ये हमारे जिस्म को बाहर की गंदगी से बचाती है। जिल्द की दो परतें होती हैं, एक बैरूनी और दूसरी अंदरूनी। बैरूनी परत यानी वो हिस्सा जो हमें नज़र आता है, इसमें रगें नहीं होती। जिल्द जब तक सही और सालिम रहती है, जिस्म में जरासीम दाखिल नहीं हो पाते।
सफ़ा नंबर पैंसठ।
जिल्द कहीं मोटी होती है, कहीं पतली। जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, वहाँ जिल्द मोटी भी होती है और सख्त भी, जैसे तलवे और हथेली। लगातार इस्तेमाल से जिल्द की बैरूनी परत घिसती रहती है और उसकी जगह नई परत बनती रहती है। बैरूनी परत के नीचे अंदरूनी परत होती है। इसमें बारीक रगें होती हैं जिनमें खून गर्दिश करता रहता है। इस परत के नीचे पसीने के गदूद होते हैं। जिल्द हमारे जिस्म पर गिलाफ की तरह मंडी होती है। ये बाज़ाहिर सपाट मालूम होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपने कभी सोचा कि जिस्म के अंदर से पसीना कैसे निकलता है? बात यह है कि हमारी जिल्द को कुदरत ने छलनी की तरह बनाया है। इसमें बारीक बारीक सुराख होते हैं, जिन्हें मसाम कहते हैं। इनसे पसीना खारिज होता है। ये मसाम इतने बारीक होते हैं कि सिर्फ़ खुर्दबीन की मदद से इनको देखा जा सकता है। इनकी तादाद इतनी ज़्यादा होती है कि शुमार करना मुश्किल है। बस यूँ समझ लीजिए कि एक मुरब्बा सेंटीमीटर में तकरीबन एक हज़ार मसामात होते हैं।
गर्मी के मौसम में हमारे जिस्म से पसीना ज़्यादा निकलता है। जिस्मानी मेहनत करने, खेलने, कूदने और वर्जिश करने से भी पसीना खूब आता है। पसीने के ज़रिए जिस्म के बहुत से गंदे और फाजिल मादे खारिज हो जाते हैं। पसीने में पानी, नमक और किसी कदर चिकनाई होती है।
सफ़ा नंबर छियासठ।
आपने महसूस किया होगा कि गर्मी और बरसात में बाज़ लोगों के जिस्म से बू आती रहती है। ये जिस्म से निकलने वाले उन्हीं मादों की बू होती है। नहाने से ये बू दूर हो जाती है। अगर जिल्द की सफ़ाई ना की जाए तो बाहर से गर्द गुबार और अंदर से निकलने वाले मादे मसामात को बंद कर देते हैं और पसीना नहीं निकल पाता। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फुंसियाँ निकलने लगती हैं और खारिश हो जाती है। जिस्म से गंदे मादे खारिज ना होने पर तबीयत में सुस्ती और काहिली पैदा होने लगती है। जिस्म को साफ़ रखने के लिए नहाना ज़रूरी है ताकि पसीने के ज़रिए निकलने वाले मादे जिल्द पर न जम जाएँ और मसामात खुले रहें। जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा खुले रहते हैं, उन पर गर्दो गुबार भी ज़्यादा जमता है। इनका बार बार धोना मुफीद है। नहाने का मतलब सिर्फ़ पानी डालना नहीं, बल्कि जिस्म को अच्छी तरह रगड़ रगड़ कर साफ़ करना चाहिए। इस तरह जमा हुआ मैल दूर हो जाता है, मसाम खुल जाते हैं और जिस्म में खून की गर्दिश तेज हो जाती है, चुस्ती पैदा होती है, तबीयत फरहत और ताजगी महसूस करती है। नहाने के लिए ताज़ा और साफ़ पानी अच्छा होता है। मौसम के एतबार से गर्म या ठंडे पानी से भी नहाया जा सकता है। साबुन लगाने से मैल आसानी से दूर हो जाता है। नहाने के बाद जिल्द और बालों को तौलिए वगैरह से अच्छी तरह खुश्क कर लेना चाहिए। खाना खाने, वर्जिश या जिस्मानी मेहनत करने के फ़ौरन बाद नहाना ठीक नहीं है। सुबह सवेरे नहाना सबसे अच्छा है। बदन की मालिश भी जिल्द के लिए मुफीद है। इससे दौरान खून भी ठीक रहता है और जिल्द भी नर्म रहती है।
सफ़ा नंबर सड़सठ। मश्क, लफ्ज़ और मानी।
दारो मदार,
बुनियाद, असल।
जरासीम,
बहुत छोटे कीड़े जो बग़ैर खुर्दबीन के नज़र नहीं आते।
अंदरूनी, बैरूनी, गर्दिश,
अंदर का, बाहर का। घूमना, चक्कर काटना।
गुदूद,
जिस्म के अंदर की गांठ, गिल्टी।
खुर्दबीन,
वो आला जिससे छोटी चीज़ें बड़ी नज़र आती हैं, माइक्रोस्कोप।
फाजिल,
ज़रूरत से ज़्यादा, गैर ज़रूरी।
फरहत,
ताजगी, सुरूर।
दौरान खून।
खून की गर्दिश, जिस्म में खून का चक्कर लगाना। गौर कीजिए।
तंदुरुस्ती के लिए जिस्म की सफ़ाई बहुत ज़रूरी है। घरों में और आसपास मक्खियाँ, मच्छर और दूसरे कीड़े मकोड़े पैदा ना हों, इसके लिए कीड़े मार दवाओं का इस्तेमाल करते रहना चाहिए।
सफ़ा नंबर अड़सठ। सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, बीमारियाँ क्यों पैदा होती हैं?
दो, जिल्द से जिस्म को क्या-क्या फ़ायदे हैं?
तीन, जिल्द की कितनी परतें होती हैं और उनके क्या काम हैं?
चार, मसाम किसे कहते हैं? उनके क्या फ़ायदे हैं?
पाँच, नहाना क्यों ज़रूरी है?
छः, जिल्द को साफ ना रखने के क्या नुकसान हैं? दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगहों को पुर कीजिए। लफ्ज़ हैं।
फोड़े, गंदे, जरासीम, खारिश, बैरूनी परत, फाजिल, बीमारियाँ, गर्दो गुबार, जिल्द।
एक, हज़ारों खाली जगह ऐसे होते हैं जिन्हें हम आँखों से नहीं देख सकते।
दो, इससे मुख्तलिफ़ खाली जगह पैदा होती हैं।
तीन, लगातार इस्तेमाल से खाली जगह की खाली जगह घिसती रहती है।
चार, पसीने के ज़रिए जिस्म के बहुत से खाली जगह और खाली जगह मादे खारिज हो जाते हैं।
पाँच, जिस्म पर खाली जगह फुंसियाँ निकलने लगती हैं और खाली जगह हो जाती है।
छः, जिस्म के जो हिस्से ज़्यादा खुले रहते हैं उन पर खाली जगह भी ज़्यादा जमता है।
सफ़ा नंबर उनहत्तर। दिए हुए लफ्ज़ों के वाहिद लिखिए।
जमा, अजसाम, हैवानात, आफात, मालूमात, मुश्किलात, मसामात, महसूसात, मवाक़े।
दिए हुए जवाबात के लिए मुनासिब सवालात बनाइए।
जवाब, सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली और ताज़ा हवा और सफ़ाई निहायत ज़रूरी है। इसका सवाल बनाइए।
अगला जवाब, पसीने में पानी, नमक और किसी कदर चिकनाई होती है। इसका सवाल बनाइए।
जवाब है, पसीने से निकलने वाले मादों की वजह से बाज़ लोगों के जिस्म से बू आती है। इसका सवाल बनाइए।
यहाँ दो खाने दिए गए हैं। एक खाना इस्म का है और दूसरा सिफत का। दिए हुए लफ्ज़ों को सही खानों में लिखिए।
लिबास, ताज़ा, मसाम, अच्छी, जिल्द, साफ, चिकना, गर्म।
खून, मक्खी, गंदा, सख्त, तौलिया, साबुन, बारीक, खुर्दबीन। सफ़ा नंबर सत्तर। दिए हुए अल्फाज में सही इमला पर सही का निशान लगाइए।
वाव रे जे शीन वर्जिश। वाव रे जे सीन वर्जिस। वाव रे जीम सीन वर्जिस।
शीन रे तोय शर्त, शीन रे ते शर्त, से रे ते सर्त।
सीन वाव रे अलिफ काफ दो चश्मी है सुराख। सीन वाव रे अलिफ खे सुराख। शीन वाव रे अलिफ खे शुराख।
मीम स्वाद अलिफ मीम अलिफ ते मसामात, मीम शीन अलिफ मीम अलिफ तोय मशामात, मीम सीन अलिफ मीम अलिफ ते मसामात।
गाफ रे दाल स्वाद गर्दिस। गैन रे दाल शीन गर्दिश। गाफ रे दाल शीन गर्दिश।
अलिफ नून शीन अलिफ नून इंशान, अलिफ नून सीन अलिफ नून इंसान, अलिफ नून स्वाद अलिफ नून इंसान।
दाल शीन मीम नून दुश्मन। दाल वाव शीन मीम नून दुश्मन। दाल वाव सीन मीम नून दुश्मन।
स्वाद खे ते सख्त, सीन खे ते सख्त, शीन खे तोय शख्त।
स्वाद फे अलीफ हमजा छोटी ये सफाई। शीन फे अलिफ हमजा छोटी ये शफाई। सीन फे अलीफ हमजा छोटी ये सफाई।
यहाँ दो कॉलम दिए गए हैं, एक मुज़क्कर का कॉलम है और दूसरा मुअन्नस का कॉलम है। दरख्त की पत्तियों पर लिखे हुए लफ्ज़ों को उनके सही खानों में लिखिए।
ग़िज़ा, खून, हवा, कपड़ा, मौसम, लिबास, मालिश, ताजगी, मौका, सेहत, मैल, गर्दिश, गर्दो गुबार, जिल्द, खारिश, मसाम, सेहत।
सफ़ा नंबर इकहत्तर, अमली काम।
जिस्म की सफ़ाई के लिए जिन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, उन्हें एक चार्ट पर लिखकर अपनी जमात में लगाइए। अपनी कॉपी में वर्जिश करते हुए बच्चों की तस्वीरें चिपकाइए।
बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
सफ़ाई, ग़िलाफ़, फ़ाज़िल, कुदरती, खुर्दबीन।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.